Pinjore शहर के दमदमा गांव में जेजेपी पार्टी कार्यकर्ताओं की मीटिंग का आयोजन किया गया और डॉक्टर अजय सिंह चौटाला की रिहाई के बाद लड्डू बांटे गए। पिंजौर रायतन क्षेत्र के दमदमा गांव में जननायक जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों की मीटिंग का आयोजन किया गया, जिसमें प्रदेश प्रवक्ता भाग सिंह दमदमा की अध्यक्षता में मीटिंग का आयोजन किया गया था। जननायक जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने जजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर अजय सिंह चौटाला की षड्यंत्रकारी ताकतों द्वारा गलत तरीकों व साजिश के तहत कराई गई सजा की अवधि पूरी होने पर तथा उनकी रिहाई की खबर सभी जजपा समर्थकों के लिए बहुत बड़ी राहत व खुशी लेकर आई है। इसी संबंध में जजपा जिला पंचकुला ग्रामीण अध्यक्ष एवं प्रदेश प्रवक्ता भाग सिंह दमदमा के निवास पर जजपा कार्यकर्ताओं ने खुशी में लड्डू बांटे और खुशियां मनाई। जजपा जिलाध्यक्ष ग्रामीण भाग सिंह दमदमा ने कहा कि जजपा के लिए एक ऐतिहासिक दिन है तथा सभी कार्यकर्ताओं में ज़बरदस्त उत्साह व नई स्फूर्ति का संचार है। उन्होंने कहा कि जजपा राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर अजय सिंह चौटाला खुलकर संगठन की ओर ज़्यादा मजबूत करने में जुटेंगे। उन्होंने यह भी कहा कि जिले के कार्यकर्तागण जल्द ही डॉक्टर अजय चौटाला का पंचकुला में भव्य स्वागत भी करेंगे। जजपा प्रदेश प्रवक्ता भाग सिंह दमदमा ने कहा कि डॉक्टर अजय सिंह चौटाला के पूर्णकालिक राजनीतिक सक्रियता से जजपा और मजबूत तरीके से आएगी।
डॉक्टर अजय सिंह चौटाला जी जो अपनी पूरी सजा कर कर और नियमित रूप से हरियाणा प्रदेश या देश की राजनीति के अंदर आज से कदम रख रहे हैं, तो हम सभी तहे दिल से डॉक्टर साहब का स्वागत करते हैं और हमें उम्मीद है कि अब जननायक जनता पार्टी और तेजी से अपना विस्तार करेगी और बहुत से लोगों का अब जुड़ना जननायक जनता पार्टी में और तेजी से शुरू होगा, क्योंकि डॉक्टर अजय सिंह चौटाला ऐसी शख्सियत है जो हर किसी के दिल में बसते हैं, हर कोई इनसे प्यार करता है। और थोड़ा सा बताना चाहिए कि हम कानून का तो सम्मान करते हैं हर तरफ से, लेकिन जो हालात हुए, षड्यंत्र हुए, आज वो बुरा दौर खत्म हो चुका है। तो नए सिरे से आज डॉक्टर साहब का हम जननायक जनता पार्टी के सभी साथी कालका विधानसभा में खुशी मनाते हैं और हमें बहुत खुशी है इस बात की कि ये दिन हमें देखने को मिला।